जेहिं दोस्तों एक बार फिर से स्वागत है आपका हमारे ओफिशियल यूट्यूब चैनल एसके जॉब सग्यान में तो दोस्तों आज की वीडियो में हम जिस वकैंसी की बारे में बात करने वाले हैं चीब मेडिकल आफिसर उन ना हीमचल पर्देश के दो दJE कली गई है तो दोस्तों इसमें जो आपकी वकैंसी रहे गी वोfar लै्ब टेक्निशन की परोजक्ट असिस्टेंट की और मेडिकल माइक्रोबायो जीस्ट की इसमें आपको वकैंसी निकली गई है तो दोस्तो अगर आपने plus to pass की है, DMLT की है या PG degree है आपके पास तो आप इनके लिए apply कर सकते हैं तो दोस्तो आगे हम आपको वीडियो में इसका पुरा eligibility criteria के बारे में बताएंगे और आप इसे कैसे apply करोगे उसके बारे में भी हम आपको पूरी जानकारी देने वले हैं तो दोस्तो वीडियो को end तक जरूर देखे ताकि आपको इसके बारे में पूरी जानकारी मिल सके और दोस्तों अगर आप हमारी वीडियो को पहली बार देख रहे हैं तो हमारे चैनल एसके जोब सग्यान को सब्सक्राइब करें और साथ में बेल के आइकन को दुबाएं ताकि आगे भी हम आपके लिए ऐसे ही और नहीं नहीं वकैंसी की डिटेल लेकर आते रहें तो दोस्तों ये इनकी ओफिशियल नोटिफकेशन है जिसमें आपको सबसे पहली वकैंसी मेडिकल माइक्रो बाइलोजिस्ट की दी गई है तो दोस्तों इसमें जो आपकी नमबर वकैंसी हैं दो रहेगी और इसके लिए आपका एजुकेशन क्वालिफकेशन चाहिए फर्स्ट क्लास में आपकी मास्टर डिगरी होनी चाहिए माइक्रो बैलोजी, बायो टेकलोनोजी और बायो कमिश्ट्री अगर इनमें से आपके पास है तो आप इसे अपलाई कर सकते हैं तो दोस्तो इसके बाद बात करते हैं इसकी एज लिमट की तो इसमें जो आपकी अपर एज लिमट है वो 40 साल तक होनी चाहिए और इसमें जो आपकी सेलरी है वो 50,000 पर मंत फिक्स्ट सेलरी आपको दी जाएगी और दोस्तो इसका जो mode of interview है वो virtual या online interview होगा और इसकी जो date of interview है वो short list candidate को inform कर दिया जाएगा तो दोस्तो इसके बाद बात करते हैं इसकी second vacancy की जो की है project assistant की तो इसमें आपको number of vacancies चार दी गई है जिसमें journal की 3 है और OBC की एक vacancy दी गई है तो दोस्तो इसके लिए आपकी education qualification रहेगी first class master degree होनी चाहिए microbiology, bio technology, bio chemistry और इन समय से की अगर आपके पास education master degree है तो आप इस post के लिए apply कर सकते हैं तो दोस्तो आप बात करते हैं इसकी age limit की तो इसमें जो आपकी age limit है वो 35 साल तक दी गई है और इसमें जो आपकी salary है वो 31,000 per month fixed salary आपको दी जाएगी और दोस्तो इसका भी mode of interview आपका virtual या online interview होगा और date of interview इसका आपका shortlist candidate को inform कर दिया जाएगा तो दोस्तो इसके बात करते हैं next vacancy की तो इसके लिए आपका जो है next vacancy है lab technician की जिसमें आपको total 8 vacancies दी गई है जिसमें journal की 5 हैं OBC की 2 है और SC की एक vacancy दी गई है तो दोस्तो आप बात करते हैं इसकी qualification की तो इसके लिए आपका plus two pass होना चाहिए science subject में और आपके पार two year का diploma होना चाहिए MLT या फिर आपको एक साल का diploma होना चाहिए DMLT में तो दोस्तो आप इसे apply कर सकते हैं तो दोस्तो इसके बाद बात करते हैं इसकी age limit की तो इसमें जो आपकी age limit है वो 28 साल तक दी गई है और इसमें आपकी salary 13,000 पर मंत रहेगी तो दोस्तो आप बात कर लेते हैं इसके documents की तो इसमें जो आपके documents होंगे वो marksheet and degree of all qualifying examination experience certificate of all experience mentioned in the application certificate of additional certificate अगर आपके पास है इसके बाद आपका proof of age का लगेगा और आपका cast certificate लगेगा तो दोस्तो इसमें जो आपकी age है वो 30 June 2021 तक count की जाएगी तो दोस्तो आपने करना किया है कि इसमें आपको एक application form दिया गया है वो आपने भर कर scan करना है और उसके बाद आपने जो original documents है certificates हैं वो आपने scan करना है उसके बाद आपने इनको आपकी email ID दी गई है आपने इस पर 24 July 2021 से पहले पहले send करने हैं तो दोस्तो आप बात करते हैं इसके application form की तो इसकी official notification में आपको इसका application form दिया गया है जो की आपने बरना है तो आप यहां से इसका print out निकाल कर इस इन post के लिए apply कर सकते हैं तो दोस्तो अगर आपकी इनके बारे में कोई query है तो आप हमारे video के comment section में comment करकर हम से इसके बारे में पूछ सकते हैं धन्यवाद दोस्तो जय हिंद जय भर